भारत की रक्षा अधिग्रहण समिति ने एक सौ छप्पन नए प्रचंड Light combat Helicopter की खरीद को मंजूरी दे दी है। ये हेलीकॉप्टर भारतीय वायुसेना की सामरिक ताकत में जबरदस्त इजाफा करेंगे। प्रचंड को हिंदुस्तान aeronautics लिमिटेड ने स्वदेशी तकनीक पर विकसित किया है। ऐसे में इस हेलीकॉप्टर की तुलना चीन के Z10 से की जा रही है। इन हेलीकॉप्टर को भारतीय वायुसेना के लिए खरीदा जा रहा है। प्रचंड भारत का स्वदेशी attack helicopter है, जिसे खासतौर पर चीन का मुकाबला करने के लिए बनाया गया है। चीन ने भी ऐसा ही एक attack helicopter Z10 का निर्माण किया है। जाने प्रचंड और Z10 में तुलना। LCH प्रचंड भारत का स्वदेशी मल्टीरोल हल्का attack helicopter है। इसे प्रोजेक्ट LCH के तहत हिंदुस्तान aeronautics लिमिटेड HAL ने डिजाइन और निर्मित किया है। सबसे अधिक ऊंचाई पर उड़ने वाला हेलीकॉप्टर। LCH प्रचंड की उड़ान सीमा दुनिया के सभी लड़ाकू हेलीकॉप्टरों की तुलना में सबसे ऊंची है। LCH प्रचंड के विकास के लिए असली प्रेरणा कारगिल युद्ध से मिली। 29 मार्च 2010 को पहले LCH प्रोटोटाइप ने अपनी पहली उड़ान भरी। अपने परीक्षणों के दौरान LCH ने सियाचिन में उतरने वाला पहला हमला हेलीकॉप्टर होने का गौरव प्राप्त किया, जो बार बार कई ऊंचाई वाले हेलीपैडों पर उतरा, जिनमें से कुछ 13,600 से 15,800 फीट तक ऊंचे थे। LCH प्रचंड का ऑर्डर भारतीय वायुसेना और भारतीय थल सेना ने दिया है। Z10 नया चीनी लड़ाकू हेलीकॉप्टर है। इसका विकास 1990 के दशक के मध्य में शुरू हुआ। चीन ने इसे यूरोकॉप्टर और अगस्ता की व्यापक तकनीकी सहायता से डिजाइन किया है। दावा किया जाता है कि Z10 के विकास में रूसी कामोव हेलीकॉप्टर डिजाइन ब्यूरो द्वारा सहायता प्रदान की गई है। Z10 के प्रोटोटाइप ने 2003 में अपनी पहली उड़ान भरी। वर्तमान में Z10 गनशिप का उपयोग चीनी वायुसेना व्यापक रूप से करती है। ये हेलीकॉप्टर पाकिस्तान को निर्यात किया गया है। तीन हेलीकॉप्टरों का पहला बैच 2015 में वितरित किया गया था।